देश के बड़े पेमिंट्स बैंक में से एक पेटियम पर नियमों की अंदेखी भारी पड़ गई है एक ब्यापक सिस्टम आडिट रिपोर्ट और बाहरी आडिटर्स की ओर से तयार रिपोर्ट के बार रिजर बैंक ने पेटियम पर कई तरह की परतीबंद लगाने के भूशना की है रिजर्ब बैंक के मुदाविक रिपोर्ट से पेटियम पेमिंट्स बैंक में लगातार नियमों की अंदेखी का पता चला है इसलिए आगे की कारवाई की जरुरत है चलिए आपकों परतिवंधों की फैरिस और उनकी डेडलाइन की जानकारी दे देते हैं जो कि रिजर्ब बैंक की ओर से पेटियम पेमिंट्स बैंक पर लगाई गई है रिजर्ब बैंक ने बताया है कि 11 मार्च 2022 को पेटियम पेमिंट्स बैंक लिमिटेट को ततकाल परभाव से नए गरहाकों को जोडने से रोप गया गया था इसके बाद विस्तिरत सिस्टम ओडिट रिपोर्ट और एक्स्टरनल ओडिटर्स की रिपोर्ट से ये पता चला कि बैंक में लगातार नियमों के नहीं पालन करने से जुड़ी चिंताई सामने आई इसके बाद रिजर्ब बैंक ने बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 35-A के तहट दीगे शक्तियों का अस्तमाल करते हुए पेटियम बैंक को लेकर कई बड़े फैसले लिये हैं RBI ने पहले निर्देश में पेटियम पेमिंट्स बैंक को किसी भी गरहक खाते प्रिपेट साधन, वॉलेट, फास्टेक, नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ट में 29 फरवरी 2024 के बाद जमा या टॉप अप सुईकार नहीं करने को कहा है इस निर्देश का मतलब यह है कि एक मार्श 2024 से पेटियम अपने गरहकों को बैंकिंग, वॉलेट, फास्टेक, नेशनल कर सकते हैं यही नहीं, पेटियम पेइमिंट्स बैंक 29 फरवरी के बाद दूसरी बैंकिंग सर्विस जैसे एईपियस, आईएमपियस, बीवी, पीयो, यूपियाई सुविधा नहीं परदान कर पाएगा इसका मतलब यह है कि एक मार्च से पेटियम, एईपियस, बीवी, पीयो, यूपियाई जैसे सुविधाई अपने प्रेटफर्म पर नहीं दे पाएगा आर्बियाई ने ये भी निर्देश दिया है कि 197 Communication Limited और पेटियम Payment Service Limited के नोडल खातों को जल्द से जल्द किसी भी हालत में 29 फरवरी 2024 से पहरे समाप्त करना चाहिए जो आखरी निर्देश आर्बियाई ने जारी किया है उसके मताबिक सभी पाइप्लाइन ट्रेंजिक्शन्स और नोडल खातों का निप्टान 15 मार्च 2024 तक पूरा किया जाएगा और इस तारीक के बाद किसी और लेंदेन की इजाज़त नहीं दी जाएगी जो लोग पेटियम के वालेट सेविंग्स बैंकिंग का इस्तमाल करते हैं उन पर उन फैसनों का क्या असर होगा ये भी जानना बहर जरूरी है सबसे बड़ा असर ये होगा कि 29 फरवरी 2024 के बाद पेटियम फास्टेक सर्विस बंद हो जाएगी यानि कि अगर आप अपने गाड़ी में पेटियम का फास्टेक इस्तमाल करते हैं तो एक मार्च से एक किसी भी टोल प्लाजा पर काम नहीं करेगा 29 फरवरी 2024 के बाद आप पेटियम पर लोन नहीं ले पाएंगे तोकि ये सर्विस एक मार्च से बंद हो जाएगी 29 फरवरी 2024 के बाद आप पेटियम यूपियाई का इस्तमाल नहीं कर पाएंगे इसके लिए आपको एक मार्च से दूसरे गेटवे का इस्तमाल करना होगा 29 फरवरी 2024 के बाद आप किसी को पेटियम गिफ्ट कार्ट नहीं भेज सकेंगे पेटियम ने अगस्त 2023 के एक फाइलिंग में ये जानकारी दी थी कि उनके औसत मंतली यूजर्स 9.3 करोड हो गए हैं कंपनी का दावा है कि उनके पास 30 करोड से अधिक वालेट यूजर्स हैं वहीं पेटियम पेटियम पेइमेंट्स बैंक में 3 करोड गरहकों ने बैंक खाता खोल रखा है RBI की पावंदियों का मतलब ये है कि 30 करोड पेटियम यूजर्स पर सीधा इसका असर होगा विरो रिपोड जी मीडिया